Hello and welcome back to my YouTube channel, hope are all doing well. तो देखो आज हम Indian art and culture यानी कि भारतीय कला एवं संस्कृति से रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस देखो आपके प्रीवियस एग्जाम्स में ही पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। देखो भारतीय कला की यहाँ पर बात की गई है तो ऑब्वियसली यहाँ पर हम हिमाचल का सेक्शन भी कवर करेंगे। हिमाचल से रिलेटेड जो भी कला एवं संस्कृति से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे उनको भी यहाँ पर हम कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी देखो इससे पहले हम पार्ट वन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आपने वो वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर Indian art and culture questions करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके उन वीडियोस को देख लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। टोटल हम यहाँ पर 25 यानी कि 25 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो देखो इन 25 क्वेश्चंस में से आपके कितने सही होंगे ये भी आप नीचे कमेंट करके बताओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर से हमारे चैनल Letsprepare को सब्सक्राइब कर दें। क्वेश्चन नंबर हमारा 116 है, तक्षशिला वाज फेमस फॉर। तो तक्षशिला किसके लिए प्रसिद्ध था? अब देखो तक्षशिला पहले तो आप, आपको पता होना चाहिए कि ये है कहाँ पर। तो देखो नॉर्थ वेस्ट पाकिस्तान में यह स्थित है तक्षशिला। तक्षशिला जो है तो एक महत्वपूर्ण केंद्र था प्राचीन समय में। तो किसके लिए यह फेमस था? तो यह गंधार कला के लिए फेमस था। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि किसके शासनकाल में गंधार कला का विकास जो है तो बहुत तेज़ी से हुआ था। तो देखो कनिष्क के शासनकाल में जो है तो गंधार कला का विकास बहुत ही तेज़ी से हुआ था। ये यहाँ से पॉइंट आपको देखो नोट रखना है। अगर एग्जाम्पल के लिए अगर बात करें, अगर बोला जाए कि कनिष्क के ही शासनकाल में गंधार कला का विकास तेज़ी से हुआ था, इसका क्या एग्जाम्पल है? तो इसका एग्जाम्पल है भरहूत स्तूप। क्या है? भरहूत स्तूप। ये यहाँ से पॉइंट आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, the script of rock edicts of Ashoka is. तो अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या थी? अब देखो कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर कंफ्यूज होंगे कि ब्रह्मी लिपि थी या फिर प्राकृत लिपि थी। तो देखो सिंपल से मैं आपको यहाँ पर दो पॉइंट बताऊंगा। देखो सेंटर और पूर्वी भारत के भाग में जो है तो ब्रह्मी लिपि का यूज़ किया जाता था। कहाँ पर? सेंटर और सेंटर प्लस पूर्वी यानी कि ईस्ट भाग में। और अगर बात कर ली जाए कि उत्तर पश्चिमी भाग में, तो उत्तर पश्चिमी भाग में जो है तो प्राकृत भाषा का यूज़ किया जाता था, जिसमें जो है तो खरोष्टी लिपि का यूज़ किया जाता था। तो देखो अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग जो है तो ऑप्शन सी यहाँ पर देखो करेक्ट है, प्राकृत। पर देखो I think यहाँ पर ब्रह्मी करेक्ट होना चाहिए था। बाकी आप नीचे कमेंट करके बताओ कि इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। बाकी देखो अशोक के बारे में दो पॉइंट आपको नोट रखने हैं। पहला पॉइंट क्या नोट रखना है कि अशोक ने, अशोक जो है तो मगध की राजगद्दी पर कब बैठा? तो 269 बीसी में जो है तो यह मगध की राजगद्दी पर बैठा था। दूसरा पॉइंट आपको नोट रखना है कि कलिंग का आक्रमण इसने, कलिंग पर इसने आक्रमण कब किया था? तो 261 बीसी में जो है तो इसने कलिंग पर आक्रमण किया था। तो देखो ये दो पॉइंट आपको बिल्कुल नोट रखने हैं। HPSSC Hamirpur board के यह फेवरेट क्वेश्चन है, तो ये आपको नोट रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 118, देखो यह एक एकलौता क्वेश्चन जो है तो जियोग्राफी से रिलेटेड यहाँ पर आ गया है, तो इसको हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। Circumference of earth is approximately, तो पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी होती है? तो देखो पृथ्वी की परिधि लगभग चालीस हज़ार किलोमीटर होती है। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 119 की बात करें, Famous artist, literature and painters Sharik had spent his precious twenty years at. तो प्रसिद्ध कलाकार, साहित्यकार, चित्रकार शैरिक ने अपने जीवन के अमूल्य 20 वर्ष जो है तो कहाँ पर व्यतीत किए थे। देखो ये नोट आपको रखना है, इस चित्रकार का नाम आपको नोट रखना है शैरिक, ओके। और बाकी यह ये भी नोट रखना है कि यह किस क्षेत्र से संबंधित था, तो यह कलाकार, साहित्यकार और चित्रकार था, ओके। तो इसने अपने जीवन के अमूल्य 20 वर्ष जो देखो कहाँ पर व्यतीत किए थे, तो ये नग्गर कुल्लू में व्यतीत किए थे। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से आपको यही पॉइंट नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, who is known as Hindu Muslim painter. तो देखो हिंदू और मुस्लिम पेंटर किसे कहा जाता है। देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसको कहूँगा। HPSSC इस क्वेश्चन को जो है तो हर एक एग्जाम में पूछ लेता है, चाहे वो क्लर्क का एग्जाम हो, कमीशन का एग्जाम हो, स्टेनो का एग्जाम हो, हर किसी के एग्जाम में जो है तो इसको पूछ लिया जाता है। तो देखो हिंदू और मुस्लिम पेंटर किसे जो कहा जाता है, देखो जो मैंने पढ़ा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखो हिंदू और मुस्लिम पेंटर कहा जाता है पिकासो को। किसको कहा जाता है? पिकासो को। अब देखो ऑप्शंस में यहाँ पर पिकासो कहीं भी नहीं है, तो देखो अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल आंसर की ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट है, मोहम्मद सजनू, मोहम्मदी सजनू, ओके, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो देखो यहाँ से आपको दो पॉइंट नोट रखने हैं, हिंदू और मुस्लिम पेंटर किसे कहा जाता था। एक तो पॉइंट आपको ये नोट रखना है कि यह पिकासो को कहा जाता है। कई बार ऑप्शन में अगर पिकासो दे दिया गया तो आप पिकासो पे ऑप्शन टिक करके आओगे। और दूसरा आपको ये नोट रखना है मोहम्मदी सजनू, ओके, ऑप्शन डी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 121 है, which is the largest idol of the world. तो विश्व में सबसे बड़ी मूर्ति कौन सी है? तो देखो विश्व में सबसे बड़ी मूर्ति है, सबसे बड़ी मूर्ति कौन सी है? तो यह है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति। इंडिया में यह स्थित है। इंडिया के किस स्टेट में यह स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। गुजरात में कहाँ पर स्थित है, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो गुजरात में यह केवड़िया स्थान पर स्थित है। ये यहाँ से पॉइंट आपको बिल्कुल नोट रखना है। अच्छा, इसकी हाइट कितनी है? तो देखो इसकी हाइट है 183 मीटर। अगर आपसे फीट में पूछ लिया जाएगा तो फीट में कितनी है, तो अप्रॉक्स आप मान के चलो 600 फीट, 600 फीट इसकी हाइट है। तो यहाँ से आपको ये दो पॉइंट देखो नोट रखने हैं। बाकी सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो ये मूर्ति है यह किस नदी के किनारे है? तो यह देखो नर्मदा नदी के किनारे है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 122 है। बाकी देखो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दें। फेमस पेंटिंग युधिष्ठिर की स्वर्ग यात्रा, Yudhishthir's journey to the heaven was painted by. तो सुप्रसिद्ध चित्र युधिष्ठिर की स्वर्ग यात्रा किस चित्रकार द्वारा बनवाया गया था? देखो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप एलडी कमीशन की तैयारी कर रहे हो तो ये क्वेश्चन जो है तो आपने देखा होगा, बहुत बार एग्जाम में बनता है। तो देखो सुप्रसिद्ध चित्र युधिष्ठिर की स्वर्ग यात्रा जो है तो किस चित्रकार द्वारा बनवाया गया था? नंदलाल बोस के द्वारा यह बनवाया गया था। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी। यहाँ से आपको सिर्फ और सिर्फ यही पॉइंट नोट रखना है। इस जो है तो चित्रकार का नाम आपको बिल्कुल नोट रखना है, नंदलाल बोस, और इन्होंने जो है तो युधिष्ठिर की स्वर्ग यात्रा चित्रकार जो है तो चित्र बनवाया था। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 123 है। At present for what purpose Animator Pro three three D Studio and Fusion etcetera software are used. तो वर्तमान समय में Topaz Animator Pro three D Studio व फ्यूजन आदि सॉफ्टवेयरों का प्रयोग कौन से कार्य के लिए किया जाता है? एनिमेशन कार्य के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन 124 है, Elephanta caves are situated at. तो एलिफेंटा की गुफाएं देखो कहाँ पर स्थित हैं। देखो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को इसका आंसर पता होगा। एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ पर है? तो यह महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, 124 का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, यहाँ से आपको एक पॉइंट नोट रखना है, ये जो एलिफेंटा केव्स हैं इनको जो है तो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट यानी कि विश्व विरासत सूची में कब शामिल किया गया था? 1987। ये देखो क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है, तो इसको आपको यहाँ से नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, Shobha Singh art gallery is situated at. तो शोभा सिंह आर्ट गैलरी देखो कहाँ पर स्थित है? तो देखो यह कांगड़ा के अंद्रेटा में स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा, 125 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 126 की बात करें, who had written the book Pahari Chitrakala. तो पहाड़ी चित्रकला नामक पुस्तक किसने लिखी है? अब देखो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम में बनता है। पहाड़ी चित्रकला नामक पुस्तक लिखी है किशोरी लाल वैद्य ने। ऑप्शन सी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, ऑप्शन ए में जो है तो एल सी प्रार्थी यानी कि लाल चंद्र प्रार्थी है, तो इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है? तो इन्होंने लिखी है कुलूत देश की कहानी, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। अच्छा, शांता कुमार की कुछ पुस्तकें हैं, जैसे कौन कौन सी? जैसे पहाड़ बेगाने नहीं होंगे, हिमालय पर लाल छाया, मृग तृष्णा, लाजो, राजनीति की शतरंज। तो ये किन की पुस्तकें हैं? ये शांता कुमार की पुस्तकें हैं, ये आपको यहाँ से नोट रखनी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 127 है, why Shri Premlal of Chamba was famous. तो चंबा के श्री प्रेमलाल क्यों मशहूर थे? तो देखो क्यों मशहूर थे, क्योंकि यह एक पेंटर थे और एक डिज़ाइनर थे, यानी कि चित्रकला एवं डिज़ाइनर से यह संबंधित थे। ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। देखो इस तरह के क्वेश्चन आपके जो है तो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, फिर चाहे वो क्लर्क का एग्जाम हो, स्टेनो का एग्जाम हो या फिर कमीशन का एग्जाम हो। यहाँ से आपसे सिंपली पूछा जाएगा कि प्रेमलाल का संबंध जो है तो किस रियासत से था। तो देखो यहाँ से आपको नोट चल गया कि चंबा रियासत से इनका संबंध है और यह किस क्षेत्र से संबंधित है, तो यह चित्रकला एवं डिज़ाइनिंग से के क्षेत्र से जो है तो संबंधित है। तो देखो दो तीन पॉइंट तो यहाँ से ही आपके बिल्कुल नोट हो गए। ओके, चित्रकला एवं डिजाइनर से संबंधित प्रेमलाल थे। 127 का ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 128 है, Yamini Roy is related with. तो यामिनी राय का नाम किस क्षेत्र में लिया जाता है? देखो पहले तो मैं आपको एक पॉइंट यहाँ पर नोट करवा देता हूँ, ये जो यामिनी रॉय लिखा गया है, देखो ये यहाँ पर गलत लिखा गया है। इनका नाम क्या था? इनका नाम था जामिनी, जामिनी रॉय। ये यहाँ से देखो पॉइंट आपको नोट रखना है। तो जामिनी रॉय या फिर यामिनी रॉय, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, तो यामिनी राय या फिर जामिनी राय का नाम जो है तो किस क्षेत्र में लिया जाता है? तो यह ललित कला यानी कि फाइन आर्ट्स में इनका नाम जो है तो लिया जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। अब देखो अगर आप एच एस लेवल के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो आपसे सिंपली पता है क्या पूछा जाएगा? आपसे पूछा जाएगा कि ये जो यामिनी रॉय है या फिर जामिनी रॉय है, इनको पद्म पद्म भूषण कब दिया गया? देखो इनको पद्म भूषण दिया गया था और कब दिया गया था? 1954 में। 1954 में। और यह किस क्षेत्र से संबंधित है, किस कला से संबंधित है? फाइन आर्ट्स यानी कि ललित कला से यह संबंधित है। ये भी पॉइंट देखो यहाँ से आपको नोट रखना है। बाकी देखो अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और इंस्टा भी फॉलो नहीं किया है तो जरूर से वहाँ वहाँ पर जाकर के फॉलो कर लें, क्योंकि आपको वहाँ पर one liner current affairs provide करवाई जाती हैं डेली के daily. HPSSC Hamirpur board जो भी एग्जाम्स में करंट अफेयर पूछता है उनके लिए तो वो करंट अफेयर जो है तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो मेक श्योर आप जो है तो टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन कर लें। क्वेश्चन हमारा 129 है, what do you mean by fresco painting? तो फ्रेस्को चित्र जो है तो किसको कहते हैं? अब देखो फ्रेस्को चित्र किसको कहते हैं, ये कहते हैं वॉल पेंटिंग को, यानी कि भित्ति चित्र को जो है तो फ्रेस्को चित्र कहा जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला question, Bhimbetka caves are situated at. तो भीमबेटका की गुफाएं जो है तो कहाँ पर स्थित हैं? अब देखो भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर हैं, तो यह मध्य प्रदेश में स्थित हैं। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। अब देखो कई बार एग्जाम एग्जामिनर जो है तो कंफ्यूज करने के लिए एक क्वेश्चन बनाता है कि मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं और आपके सामने जो है तो मध्य प्रदेश के जिलों के नाम जो है तो रख देता है। तो यहाँ से आपको एक पॉइंट नोट रखना है कि मध्य प्रदेश के रायसेन, रायसेन जिले में जो है तो भीमबेटका की गुफाएं स्थित हैं। ओके, यहाँ से आपको ये पॉइंट नोट रखना है। अच्छा, यह कितने साल पुरानी है? तो अप्रॉक्सीमेट जो है तो यह तीस हज़ार, तीस हज़ार साल यह पुरानी है। अच्छा, एक क्वेश्चन एक्चुअली एक नहीं दो क्वेश्चन यहाँ से एक और बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या बनता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भीमबेटका गुफाओं की खोज किसने की थी? देखो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इनकी खोज की थी विष्णु, विष्णु श्रीधर, विष्णु श्रीधर ने इनकी खोज की थी। विष्णु श्रीधर वाकणकर ने जो है तो इनकी खोज की थी। और दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा कि विष्णु श्रीधर वाकणकर ने इनकी खोज की कब थी, कब करी थी? तो 1957 या फिर कई बार ऑप्शन में 1958 भी दिया जाता है। तो ये दो आपको पॉइंट नोट रखने हैं कि विष्णु श्रीधर ने जो है तो भीमबेटका गुफाओं की खोज की थी और कब की थी, 1957 या फिर 1958 में इनकी खोज की थी। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 131 है, what is the height of metallic idol of dancing girl found at Mohenjodaro? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृत्यांगना की धातु मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? ओके, तो कितनी है? देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 131 का ऑप्शन, ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। 10.5 सेंटीमीटर जो है तो यह इसकी ऊंचाई थी। नृत्यांगना की धातु मूर्ति की ऊंचाई लगभग कितनी थी? 10.5 सेंटीमीटर थी। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। मोहनजोदड़ो जो है तो कितने एरिया में फैला हुआ था? तो मोहन, मोहनजोदड़ो सॉरी यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता, मोहनजोदड़ो जो है तो सिंधु घाटी सभ्यता में स्थित है। तो सिंधु घाटी सभ्यता कितने एरिया में फैली हुई थी? तो यह तेरह लाख, तेरह लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैली हुई थी। ये यहाँ से आपको पॉइंट बिल्कुल नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन 132, In which cave of Ajanta Vajrapani Bodhisattva painting is painted. तो वज्रपाणि बोधिसत्व का चित्र अजंता की किस गुफा में चित्रित किया गया है? देखो अजंता की गुफा के बारे में मैंने अभी यहाँ पर डिस्कस किया था कि अजंता की गुफाओं को जो है तो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल कब किया गया? 1987 में शामिल किया गया। अब यहाँ पर क्या पूछा गया है कि वज्रपाणि बोधिसत्व का चित्र जो है तो अजंता की किस गुफा में चित्रित किया गया है? तो गुफा नंबर एक में जो है तो वज्रपाणि बोधिसत्व का चित्र जो है तो चित्रित किया गया है। ऑप्शन ए यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको दे, देखो बिल्कुल नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर हमारा 133 है। Which is the oldest cave of Ajanta. तो अजंता की कौन सी गुफा सबसे पुरानी मानी जाती है? देखो कितने क्वेश्चन आपके अजंता की गुफाओं से जो है तो बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। देखो अजंता की गुफाओं के बारे में पहले तो हमने डिस्कस किया 1987 वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इसको शामिल किया गया। वज्रपाणि बोधिसत्व जो है तो किस गुफा में चित्रित है? तो यह गुफा संख्या एक में। अब देखो अजंता की कौन सी गुफा सबसे पुरानी मानी जाती है, ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो गुफा नंबर नौ जो है तो सबसे पुरानी मानी जाती है। ऑप्शन यहाँ पर देखो सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा यहाँ से आप दो क्वेश्चन जो है तो नीचे कमेंट करके बताओ। तो सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन है कि अजंता की गुफाओं का निर्माण किस किस वंश के शासकों ने किया था? अजंता की गुफाओं का निर्माण किस किस वंश के शासकों ने किया था, ये आप नीचे कमेंट करके बताओ। और दूसरा क्वेश्चन है कि अजंता की गुफाओं को, अजंता की गुफाओं को डेस्ट्रॉय, डेस्ट्रॉय यानी कि तोड़ा किसने था, तोड़ा किसने था, ये भी आप नीचे कमेंट करके बताओ। अच्छा मैं हिंट दे देता हूँ, डेस्ट्रॉय किसने किया था, ये एक मुगल शासक था। तो अब आप नीचे कमेंट करके बताओ कि अजंता की गुफाओं का निर्माण किस किस वंश के शासकों ने किया था और इसको डेस्ट्रॉय किसने किया था। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 134 है। Who has painted famous painting Sohni Mahiwal. तो सोहनी महिवाल प्रसिद्ध चित्र किस चित्रकार ने बनवाया, बनवाया है? तो 134 का देखो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो शोभा सिंह ने जो है तो सोहनी महिवाल प्रसिद्ध चित्र बनाया है। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा 135 है। Which is the birth place of Amrita Shergill. तो अमृता शेरगिल का जन्म स्थान देखो कहाँ पर है। अब देखो कुछ स्टूडेंट्स शिमला देखकर शिमला को टिक करके आ जाएंगे, पर देखो यहाँ पर जन्म स्थान पूछा गया है। ऑब्वियसली शिमला से तो उनका संबंध रहा है, बट यहाँ पर जन्म स्थान पूछा गया है, तो जन्म स्थान उनका था बुडापेस्ट में। ऑप्शन बी यहाँ पर देखो करेक्ट हो जाएगा। देखो बुडापेस्ट किसकी कैपिटल है, किसकी राजधानी है? तो यह हंगरी की कैपिटल है, हंगरी कंट्री की यह कैपिटल है बुडापेस्ट। ये यहाँ से पॉइंट आपको नोट रखना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 136 है। Who has painted the painting Kala Chand. तो काला चांद चित्र जो है तो किसने बनाया था? अब देखो काला चांद चित्र जो है तो किसने बनाया था? तो ये बनाया था सतीश गुजराल ने। देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सतीश गुजराल से एक क्वेश्चन निकल कर आता है जो कि आपके एच एस लेवल या फिर नायब तहसीलदार अलाइड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सतीश गुजराल को पद्म विभूषण कब दिया गया? देखो उनको पद्म विभूषण मिला था 1999 में।
1999 में इनको जो है तो पद्म विभूषण मिला था। ये पॉइंट यहाँ से आपको नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर 137 की बात करें, From which painter Amrita Shergill has learned dramatic use of Indian colours. तो अमृता शेरगिल ने भारतीय रंगों का नाटकीय प्रयोग करना किस चित्रकार से सीखा था? देखो अमृता शेरगिल के बारे में हमने एक क्वेश्चन पीछे ही डिस्कस किया कि इनका जन्म जो है तो कहाँ पर हुआ था, बुडापेस्ट में हुआ था, जो कि किसकी कैपिटल है, हंगरी की। अब यहाँ पर पूछा गया है कि अमृता शेरगिल ने भारतीय रंगों का नाटकीय प्रयोग करना किस चित्रकार से सीखा था, तो ये गोगिन से सीखा था। ऑप्शन यहाँ पर देखो डी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से आपको यही पॉइंट नोट रखना है। क्वेश्चन हमारा 138 है, Raja Ravi Varma was born in. तो राजा रवि वर्मा का जन्म जो है जो कब हुआ था? सो 138 का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 1848, 1848 में जो है उनको, उनका जो है तो जन्म हुआ था। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। राजा रवि वर्मा का संबंध जो है तो किस क्षेत्र से है, ये भी आप नीचे कमेंट करके बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा one thirty, one thirty nine है, हु है, हु हैड पेंटेड शकुंतला। तो शकुंतला चित्र किस कलाकार ने बनाया था? देखो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए, रवि वर्मा ने जो है तो शकुंतला चित्र बनवाया, बनाया था। ऑप्शन ए यहाँ पर देखो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा 140 है, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। At which age Amrita Shergill was died. तो अमृता शेरगिल की मृत्यु जो है तो किस उम्र में हुई थी? देखो अमृता शेरगिल के बारे में हमने दो पॉइंट पहले ही डिस्कस कर लिए। तो यहाँ पर पूछा गया है कि अमृता शेरगिल की मृत्यु किस उम्र में हुई थी। अच्छा, जन्म इनका कहाँ पर हुआ था? बुडापेस्ट में। और मृत्यु कहाँ पर हुई? तो मृत्यु हुई लाहौर में, लाहौर में। और कब हुई थी? तो ये 28 वर्ष की उम्र में इनकी जो है तो मृत्यु हुई थी। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो लाहौर में इनकी मृत्यु हुई थी, अब कब हुई थी? अच्छा, एक क्वेश्चन में आपको माइंड बेस्ड क्वेश्चन यानी कि रीजनिंग का क्वेश्चन देता हूँ। देखो इनकी मृत्यु हुई थी 1941 में, 1941 में मृत्यु हुई थी। ओके, तो मृत्यु उनकी 1941 में हुई थी, 28 वर्ष की उम्र में। तो इनका जन्म किस, अ, किस जो है तो, अ, किस सन में हुआ होगा, तो ये अभी आप नीचे कमेंट करके बता दो। ओके, तो गाइज ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.